डियर स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर के अंदर हम करेंगे जो आपकी symmetric और skew symmetric matrix के बारे में। ठीक है, symmetric matrix क्या होती है, skew symmetric matrix क्या होती है और इसका जो बेसिक है वो क्या है। तो देखो, सबसे पहले symmetric matrix के बारे में पढ़ते हैं। तो symmetric matrix होती क्या है? Symmetric matrix, ठीक है, आपने symmetric matrix को पढ़ने से पहले ट्रांसपोज किया होगा, प्लस टू के अंदर भी आया था हमारे पास ये टॉपिक। ठीक है, तो ट्रांसपोज क्या होता है? ट्रांसपोज, तो ट्रांसपोज के अंदर मान लीजिए कि हमारे पास कोई एक मैट्रिक्स दे रखी है, ठीक है, one two three four five six. अब हमें क्या करना है, इस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज करना है। तो ट्रांसपोज को हम एक यानी कि ट्रांसपोज को डिनोट कैसे करते हैं, उसके बार से भी डिनोट कर सकते हैं या फिर उसके कॉम्प्लीमेंट से भी डिनोट कर सकते हैं। ठीक है, तो हमें इसका ट्रांसपोज करना है, तो ट्रांसपोज हम कैसे करेंगे, जो आपके पास रो है उसको कॉलम के अंदर चेंज कर देंगे, यानी कि वन टू थ्री इस साइड आ जाएगा और ये भी रो जो है कॉलम के अंदर आ जाएगी फोर फाइव सिक्स। ठीक है, तो ये हमारे पास ट्रांसपोज हो जाएगा अगर कोई भी मैट्रिक्स आपको दे रखी है। ठीक है, तो यहाँ से एक बात सामने आती है कि अगर मान लीजिए अगर कोई मैट्रिक्स है उसका हम ट्रांसपोज करें और फिर से हम उसका ट्रांसपोज कर देते हैं, तो देखो दोबारा इसका ट्रांसपोज करेंगे, जो आपके पास रो है उसको कॉलम में लिख देंगे तो वन और फोर आ जाएगा, इसको भी टू और फाइव आ जाएगा, इसको भी थ्री और सिक्स आ जाएगा। अब देखो ये मैट्रिक्स वापस यही आ गई, यानी कि अगर हम किसी भी मैट्रिक्स का, कोई भी मैट्रिक्स है उसका हम ट्रांसपोज का ट्रांसपोज करेंगे तो वापस हमारे पास क्या आ जाएगा, वही मैट्रिक्स आ जाएगी। ठीक है, तो फर्स्ट कॉन्सेप्ट जो है ट्रांसपोज के ऊपर ये क्लियर है आपका। अब बात करते हैं कि symmetric और skew symmetric matrix क्या होती है। तो symmetric और skew symmetric matrix को समझने के लिए हमें ट्रांसपोज की आवश्यकता होगी। तो देखो symmetric मैट्रिक्स के अंदर क्या होता है कि अगर कोई भी मैट्रिक्स दे रखी है, अगर हम उसका ट्रांसपोज कर दें और वापस आपके पास वही मैट्रिक्स आ जाए तो इसका मतलब क्या है कि वो symmetric मैट्रिक्स है। ठीक है, तो मैं एग्जांपल के तौर पर मान लीजिए ए मैट्रिक्स लेके चलता हूँ। ए मैट्रिक्स के अंदर हमारे पास दे रखा है two three five three seven nine five nine eight, कुछ भी दे रखा है। ठीक है, तो ये आपके पास एक मैट्रिक्स दे रखी है। अब हमें इसका क्या करना है, ट्रांसपोज निकालना है। तो अगर मैं इसका ट्रांसपोज निकालूंगा तो क्या आ जाएगा आपके पास, जो रो है उसको कॉलम के अंदर चेंज कर देंगे तो टू थ्री फाइव इस साइड आ जाएगा और थ्री सेवन नाइन इस साइड आ जाएगा और ये हमारे पास फाइव नाइन और एट आ जाएगा। ठीक है, अब देखो ये मैट्रिक्स और ये मैट्रिक्स क्या दोनों सेम है? सेम है तो इसका मतलब क्या है, इसको हम वापस ए लिख सकते हैं। यानी कि अगर किसी मैट्रिक्स का हमने ट्रांसपोज किया और वापस वही मैट्रिक्स आ जाती है तो इसका मतलब क्या है कि वो symmetric मैट्रिक्स है। ठीक है, symmetric मैट्रिक्स का पता चल गया। और symmetric मैट्रिक्स के बाद बात आती है कि skew symmetric matrix क्या होती है। symmetric और skew symmetric matrix दो आएंगे आपके पास। तो देखो skew symmetric matrix के अंदर क्या होता है, skew symmetric matrix, Skew symmetric matrix क्या होती है कि अगर मान लीजिए एक मैट्रिक्स दे रखी है और अगर उसका ट्रांसपोज करें और वापस आपके पास माइनस की वही मैट्रिक्स आ जाए तो इसका मतलब क्या है कि वो skew symmetric matrix है। ठीक है, तो skew symmetric matrix का मैं एग्जांपल लेके चलता हूं। मान लीजिए ए मैट्रिक्स आपको दे रखी है जीरो माइनस का टू माइनस का फाइव टू जीरो सिक्स और यहाँ पर फाइव और ये माइनस का सिक्स और जीरो। ठीक है, ये आपके पास एक मैट्रिक्स दे रखी है, इसका हम ट्रांसपोज करेंगे तो इसका ट्रांसपोज करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, ट्रांसपोज करेंगे तो जीरो और ये हमारे पास माइनस टू माइनस का फाइव यहाँ आ जाएगा। अब इसको लिखेंगे टू जीरो सिक्स आ जाएगा, ये आपके पास फाइव माइनस का सिक्स और जीरो आ जाएगा। ठीक है, अब अगर मैं इसमें से माइनस को कॉमन निकाल लेता हूँ तो ए का transpose is equal to minus को कॉमन निकालेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, जीरो तो एज it is रहेगा, माइनस का टू हो जाएगा, माइनस का फाइव हो जाएगा, प्लस का टू हो जाएगा, जीरो और ये प्लस का सिक्स हो जाएगा, ये प्लस का फाइव माइनस का सिक्स और ये जीरो। अब देखो ये मैट्रिक्स और ये मैट्रिक्स दोनों क्या है, सेम है, सेम है तो इसका मतलब मैं इसकी जगह पर ए मैट्रिक्स लिख सकता हूँ यहाँ पर। तो ए का ट्रांसपोज किया हमने तो माइनस ए के इक्वल आ गया, तो इसका मतलब क्या है कि ये skew symmetric matrix है। ठीक है, तो सिमेट्रिक और skew symmetric matrix की एक पहचान भी होती है हमारी कि इसके जो ये एलिमेंट है दोनों ए वन टू एलिमेंट जो है वो ए टू वन के इक्वल मिलेगा हमें हमेशा। ठीक है, अगर symmetric matrix है तो दोनों इक्वल मिलेंगे, अगर skew symmetric matrix है तो इनमें से एक एलिमेंट जो है वो आपका नेगेटिव मिलेगा, यानी कि हो सकता है कि ये भी माइनस का हो या फिर ये एलिमेंट भी माइनस का हो सकता है। ठीक है, और ए वन थ्री एलिमेंट जो है ये भी ए थ्री वन के इक्वल मिलेगा आपको अगर symmetric matrix है तो। अगर skew symmetric है तो इनमें से एक एलिमेंट जो है माइनस का होगा। ऐसे ही ए टू थ्री एलिमेंट जो है ए थ्री टू के इक्वल मिलेगा और इसमें से भी symmetric matrix है तो दोनों इक्वल होंगे, skew symmetric matrix है तो यहाँ पर एक एलिमेंट जो है वो माइनस का मिलेगा। और skew symmetric matrix की हमारी एक और पहचान होती है कि इसके डायगोनल एलिमेंट जो है वो हमेशा जीरो होंगे। ठीक है, तो डायगोनल एलिमेंट को हम जीरो लेके चलेंगे। ये तो थी कि symmetric और skew symmetric matrix हमें अगर पता लगाना है कि ये symmetric matrix है या skew symmetric matrix है तो हम कैसे पता लगाएंगे। ठीक है, अब अगर हमारे पास ये बोल दे कि symmetric matrix बना के दिखाइए या skew symmetric matrix बना के दिखाइए, तो उसको बनाने के लिए हम क्या करेंगे। देखो, बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, अगर हमें symmetric और skew symmetric matrix बनानी है तो बनाने के लिए हमारे पास क्या होगा और क्या हमें करना है। एक मैट्रिक्स दे देगा आपको, ठीक है, मान लीजिए आपके पास कोई भी एक मैट्रिक्स दे देता है, जैसे यहाँ पर मैं ले लेता हूँ two three five seven eight one minus one two एक और यहाँ पर मान लीजिए माइनस का नाइन। ठीक है, तो ये आपके पास एक मैट्रिक्स दे रखी है। देखो ना तो ये symmetric matrix है ना skew symmetric matrix है। ठीक है, लेकिन हमें इसको क्या करना है, symmetric matrix भी बना के दिखाना है और skew symmetric matrix भी बना के दिखाना है। तो उसके लिए क्या करेंगे, symmetric matrix अगर हमें बनाना है तो उसके लिए हमारे पास आइडेंटिटी होगी ए प्लस ए का ट्रांसपोज डिवाइड बाई टू, ठीक है। तो ये तो है symmetric matrix अगर हमें बनानी हो तो। देखो बना के ए मैट्रिक्स तो आपके पास है ही, तो मैं ए का ट्रांसपोज बना कर लेता हूँ यहाँ पर। तो इसका ट्रांसपोज करेंगे तो टू थ्री और फाइव इस साइड आ जाएगा, सेवन वन और माइनस वन यहाँ पर आ जाएगा, टू वन और माइनस का नाइन यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब symmetric matrix बनानी है तो ए प्लस ए का ट्रांसपोज निकालना होगा हमें। तो ट्रांसपोज निकालने के लिए हमें क्या करना है, दोनों ए प्लस ए का ट्रांसपोज यानी कि दोनों को ऐड करना है। तो मैं इनको ऐड करूंगा तो ये फोर हो जाएगा, ये आपके पास भी टेन हो जाएगा, यहाँ पर आपके पास सेवन हो जाएगा, ये आपके पास टेन आ जाएगा, ये टू आ जाएगा, ये जीरो हो जाएगा और यहाँ पर सेवन हो जाएगा और ये भी जीरो हो जाएगा और ये माइनस का एटीन आ जाएगा, ठीक है। अब क्या करना, हमें टू से इसको डिवाइड करना है। तो टू से डिवाइड करेंगे तो ए प्लस ए का ट्रांसपोज डिवाइड बाई टू अगर हम कर देते हैं तो आपके पास आएगा, यहाँ पर टू से डिवाइड करेंगे तो two five seven by two आ जाएगा, यहाँ पर फाइव आ जाएगा और one zero seven by two और ये आ जाएगा जीरो माइनस का नाइन, ठीक है। अब देखो, अब हमारे पास क्या है, ये दोनों एलिमेंट इक्वल है, ये एलिमेंट और ये एलिमेंट भी इक्वल है, ये दोनों एलिमेंट भी इक्वल है। मैंने बताया था आपको कि ए वन टू एलिमेंट जो है ए टू वन के इक्वल मिलेगा और ए वन थ्री एलिमेंट जो है ए थ्री वन के इक्वल मिलेगा, ए टू थ्री एलिमेंट जो है ए थ्री टू के इक्वल मिलेगा अगर symmetric matrix है तो, ठीक है। तो ये तीनों इक्वल है, तो इसका मतलब क्या है कि ये symmetric matrix है। अब देखो skew symmetric बनाने के लिए, skew symmetric matrix बनाने के लिए हमें क्या करना है, skew symmetric matrix बनाने के लिए देखो हमारे पास आइडेंटिटी होगी ए माइनस ए का ट्रांसपोज और डिवाइड बाई टू, ठीक है। ए माइनस ए का ट्रांसपोज डिवाइड बाई टू। अब ए भी आपके पास है, ए का ट्रांसपोज भी आप लोगों को निकाल रखा है, तो मैं ए माइनस ए का ट्रांसपोज निकाल लेता हूँ। तो यहाँ से आपके पास आ जाएगा, दोनों को माइनस करेंगे तो जीरो, थ्री में से सेवन को करेंगे तो माइनस का फोर, फाइव में से करेंगे टू को तो थ्री, और सेवन में से थ्री को करेंगे तो फोर आ जाएगा, वन में से वन को माइनस करेंगे तो जीरो और ये माइनस का टू आ जाएगा, यहाँ पर माइनस का थ्री आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस का हो जाएगा तो टू आ जाएगा आपके पास और ये जीरो आ जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसको ए माइनस ए का ट्रांसपोज जो हमने निकाला इसको टू से डिवाइड कर देंगे। तो टू से डिवाइड करेंगे तो आपके पास आ जाएगा जीरो माइनस का two, three by two, two आ जाएगा, जीरो माइनस का वन और ये माइनस का थ्री बाई टू और ये वन हो जाएगा, ये जीरो। अब देखो मैंने आपको क्या बताया था कि ये दोनों एलिमेंट इक्वल तो मिलेंगे लेकिन साइन जो है एक एलिमेंट का अलग मिलेगा आपको। यहाँ भी ये दोनों एलिमेंट इक्वल तो है लेकिन साइन अलग है, यहाँ भी एलिमेंट इक्वल तो है लेकिन साइन अलग है, और डायगोनल एलिमेंट आपके क्या है, जीरो है। तो यही पहचान थी हमारी skew symmetric matrix की, ठीक है। तो अब हमें बोलेगा कि ये अगर express the sum of symmetric and skew symmetric matrix, तो हमें क्या करना है, इस मैट्रिक्स को और इस मैट्रिक्स को जो है सम यानी कि जोड़ में लिख के दिखाना है, ठीक है। उसका सम करना नहीं है हमें, केवल लिख के दिखाना है प्लस के अंदर, क्योंकि अगर हम ए सिमेट्रिक मैट्रिक्स को और skew symmetric matrix को अगर मैं ऐड कर देता हूं तो यहां से आपके पास वापस ए मैट्रिक्स आ जाएगी, ठीक है। अगर ऐड करके देखोगे तो देख लेना टू एल सी एम आ जाएगा, तो ए प्लस ए का transpose plus A minus A का ट्रांसपोज, ए का ट्रांसपोज से ए कैंसिल हो जाएगा तो ए और ए टू ए आ जाएगा, डिवाइड बाई टू, टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो ए आ जाएगी आपके पास, ठीक है। तो सम नहीं करना है, इन दोनों को अगर मैं ऐड करूंगा तो वापस वही मैट्रिक्स आ जाएगी, ठीक है। लेकिन सम के अंदर लिख के दिखाना है, क्योंकि हमें बोलेगा ये express the sum of symmetric and skew symmetric matrix, ठीक है। तो ये तो थी सिमेट्रिक और skew symmetric matrix. अगर हमें पहचान करनी हो तो उसकी क्या होगी, और हमें बना के दिखानी है तो फिर हम कैसे बना के दिखाएंगे। फिर हमारे पास इसके इससे रिलेटेड और क्वेश्चन भी आ जाते हैं, वो क्वेश्चन किस टाइप से पूछेगा हमें और उसको फिर हम कैसे जो है उसका सोल्यूशन करके दिखाएंगे। जैसे कुछ क्वेश्चन आ जाते हैं कि हमें मैट्रिक्स की फॉर्म में नहीं देगा, डायरेक्ट ये बोल देगा कि ए और बी हमारे पास सिमेट्रिक skew symmetric matrix है, ठीक है। तो देखो मान लीजिए आपको बोल रखा है कि A is a symmetric matrix, A is a symmetric matrix, A and B लिख लीजिए, A and B is a symmetric matrix, तो show that show that A B minus B A is a symmetric matrix या फिर skew symmetric matrix, ठीक है, is a skew symmetric matrix, skew symmetric matrix, ठीक है। ये बोल देगा हमें कि ए और बी सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, तो शो करके दिखाइए कि A B minus B A जो होगा वो skew symmetric matrix होगी हमारे पास, ठीक है। तो देखो इसको कैसे शो करेंगे, पहले सबसे पहले ये देख लेना कि हमारे पास गिवन क्या है। जो गिवन है उसके अंदर क्या बोल रखा है कि ए और बी जो है सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, तो इसका मतलब अगर मैं ए का ट्रांसपोज कर देता हूं तो वापस ए आ जाएगा, अगर मैं बी का ट्रांसपोज कर देता हूं तो वापस बी आ जाएगा। ये दोनों बातें आपको बोल रखी है इसके अंदर। अब क्या बोला है कि शो that कि A B minus B A ये क्या होगी, skew symmetric matrix होगी। अब ये हमें शो करके दिखाना है, तो इसको शो करने के लिए हम क्या करेंगे, अगर मैं इसका ट्रांसपोज कर देता हूं, skew symmetric के अंदर क्या होता है कि कोई भी मैट्रिक्स है अगर हम उसका ट्रांसपोज करेंगे, अगर माइनस वही आ जाएगी तो इसका मतलब क्या है कि वो skew symmetric matrix है। तो यहाँ भी हम इसका ट्रांसपोज करेंगे, अगर माइनस यही आ जाएगा तो इसका मतलब क्या है कि skew symmetric matrix है। तो ट्रांसपोज करेंगे तो आपके पास देखो, ट्रांसपोज को खोलने के लिए अगर हमारे पास प्लस माइनस के अंदर है तो अगर ट्रांसपोज को खोलेंगे तो पहले पहली मैट्रिक्स का ट्रांसपोज करेंगे, प्लस माइनस का साइन एज it is रहेगा और फिर सेकंड मैट्रिक्स का ट्रांसपोज कर देंगे। ऐसे अगर मल्टीप्लाई के अंदर दे रखा है और उसका ट्रांसपोज हमें निकालना है तो पहले पीछे वाली मैट्रिक्स का ट्रांसपोज होगा फिर आगे वाली का, ठीक है। मल्टीप्लाई के अंदर तो ऐसे खुलेगा ट्रांसपोज और प्लस और माइनस के अंदर ऐसे खुलेगा, डिवाइड के अंदर मैट्रिक्स हमारी होती नहीं। तो मैं पहले इसका ट्रांसपोज कर देता हूं फिर इसका ट्रांसपोज कर देता हूं। तो ए बी का ट्रांसपोज माइनस बी ए इसका ट्रांसपोज, ठीक है। ऐसे ही अब इसको ट्रांसपोज को खोलेंगे तो क्या आ जाएगा आपके पास, पहले बी का ट्रांसपोज होगा फिर ए का ट्रांसपोज होगा, यहाँ भी पहले ए का ट्रांसपोज होगा फिर बी का ट्रांसपोज होगा, ठीक है। अब देखो क्या दे रखा है आपको, ए का ट्रांसपोज ए के इक्वल है, बी का ट्रांसपोज बी के इक्वल है। तो यहाँ पर मैं बी लिख सकता हूँ आपके पास, यहाँ पर ए लिख देंगे माइनस, यहाँ पर भी ए लिख सकते हैं, यहाँ पर बी लिख सकते हैं, ठीक है, क्लियर है, क्योंकि ये दोनों गिवन थी हमारे पास तो इसलिए हम लिख सकते हैं। अब देखो अगर मैं इसमें से माइनस को कॉमन निकाल लेता हूँ तो ए बी जो है प्लस का हो जाएगा और बी ए जो है ये माइनस का हो जाएगा। अब ये मैट्रिक्स और ये दोनों क्या है, सेम है, A B minus B A यहाँ पर भी है, A B minus B A यहाँ पर भी है। हमने इसका ट्रांसपोज किया था, माइनस इसी के इक्वल आ गई हमारे पास। तो इसका मतलब क्या है, जब कोई भी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज करे और माइनस उसी के इक्वल आ जाती है तो इसका मतलब वो क्या होती है, skew symmetric matrix होती है। तो ये हमारे पास skew symmetric matrix है। अगर मान लीजिए इसी क्वेश्चन के अंदर ये बोल देता कि यहाँ पर प्लस आ जाए और ये बोल दे कि A B plus B A is a symmetric matrix, ठीक है, तो symmetric matrix अगर बोल देता है तो फिर हम इसको कैसे कर देते, क्वेश्चन आपके पास यही दे रखा है, ठीक है। तो ए और बी symmetric matrix है, ठीक है, तो ए का ट्रांसपोज ए के इक्वल, बी का ट्रांसपोज बी के इक्वल। अब की बार यहाँ पर प्लस लेके चलना है और ये symmetric matrix शो करके दिखानी है। तो वही ओपन करेंगे तो इसको पहले ए बी का ट्रांसपोज लिखेंगे प्लस फिर बी ए इसका ट्रांसपोज लिखेंगे, ठीक है। अब देखो पहले इसको ओपन करेंगे तो बी का ट्रांसपोज और ए का ट्रांसपोज प्लस यहाँ भी बी का ए, सॉरी पहले ए का ट्रांसपोज होगा और फिर बी का ट्रांसपोज होगा। अब बी का ट्रांसपोज किसके इक्वल है, बी के इक्वल है, और ए का ट्रांसपोज ए के इक्वल है। यहाँ भी ए का ट्रांसपोज ए के इक्वल, बी का ट्रांसपोज बी के इक्वल। अब ए प्लस बी कर लो या फिर बी प्लस ए कर लेते हैं हम, तो दोनों क्या होंगी, दोनों मैट्रिक्स का सम ही होगा, तो दोनों इक्वल आएंगी। तो ये जो है ये आ जाएगा हमारे पास A B plus B A और A B plus B A. अब हमने इसका ट्रांसपोज किया था वही आ गया हमारे पास, तो इसका मतलब क्या है कि वो symmetric matrix है। symmetric matrix की यही पहचान होती है हमारी, ठीक है। और क्वेश्चन ले लेते हैं कि शो that, मान लीजिए हमारे पास से ये बोल देता है कि कुछ क्वेश्चन इस तरह इस तरह आ जाते हैं कि बी का ट्रांसपोज ए और बी शो करो कि show that show that the given matrix is symmetric and skew symmetric, skew symmetric matrix, skew symmetric matrix according to according to A is symmetric and skew symmetric। ठीक है, तो अब हमें ये शो करके दिखाना है कि शो that ये मैट्रिक्स जो है ये सिमेट्रिक भी है और skew symmetric भी है। अकॉर्डिंग टू ए, ए के अकॉर्डिंग अगर ए को हम सिमेट्रिक मैट्रिक्स लेके चलते हैं तो ये मैट्रिक्स जो होगी वो सिमेट्रिक होगी। अगर ए को मैं skew symmetric लेके चलूंगा तो ये जो मैट्रिक्स आएगी वो हमारे पास skew symmetric matrix आएगी। तो देखो बी का ट्रांसपोज ए बी ये आपको दे रखा है, अगर मैं इसका ट्रांसपोज कर देता हूं, अगर इसी के इक्वल आ जाएगा तो इसका मतलब क्या है, सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। अगर माइनस इसी के इक्वल आएगा तो इस, इसका मतलब क्या है, skew symmetric matrix है। तो मैं इसका ट्रांसपोज करूंगा तो देखो मल्टीप्लाई में हम ट्रांसपोज को कैसे ओपन करते हैं, पहले पीछे वाली मैट्रिक्स का, फिर उससे आगे वाली का, फिर उससे आगे वाली का। तो बी का ट्रांसपोज का ट्रांसपोज। तो स्टार्टिंग में हमने यही किया था कि अगर कोई मैट्रिक्स है उसका ट्रांसपोज का ट्रांसपोज हम करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, वही मैट्रिक्स बन जाएगी। ठीक है, बी लिख सकते हैं इसको। अब ए के अकॉर्डिंग हमें चलना है, मान लेता हूं मैं A is a symmetric matrix, A क्या है, सिमेट्रिक मैट्रिक्स लेके चले, तो इसका मतलब क्या है कि ए का ट्रांसपोज ए के इक्वल होगा। अगर ए सिमेट्रिक है तो ए का ट्रांसपोज ए के इक्वल होगा, तो मैं यहाँ पर पुट कर देता हूँ तो बी का ट्रांसपोज ए और बी आ जाएगा। अब देखो ये ये दोनों इक्वल हैं तो इसका हमने ट्रांसपोज किया, वापिस वही मैट्रिक्स आ जाएगी, तो इसका मतलब क्या है कि वो सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। ठीक है, अगर A is a skew symmetric matrix है, skew symmetric matrix हम लेके चलते हैं, ठीक है, तो इसका मतलब ए का ट्रांसपोज करेंगे तो माइनस ए के इक्वल आएगा। ठीक है, अब इसके अंदर फिर से पुट करेंगे तो बी का ट्रांसपोज, अगर यहां पर माइनस ए पुट करेंगे तो माइनस को मैं आगे भी लिख सकता हूं और ये ए आ जाएगा, बी आपके पास है it is. अब देखो ये दोनों क्या है, इक्वल है और माइनस का साइन आ गया है, तो इसका मतलब हमने इसका ट्रांसपोज किया था और माइनस इसी के इक्वल आ जाएगा, तो ये क्या हो जाएगी हमारे पास, skew symmetric matrix हो जाएगी। ठीक है, इस तरह के कई काफी सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, उनको करना इसी मेथड से है कि जो भी आपको बोल रखा है उसको हम उसका हम ट्रांसपोज निकालेंगे, अगर वापस उसी के इक्वल आ जाता है तो सिमेट्रिक मैट्रिक्स होगी और माइनस उसी के इक्वल आएगा तो skew symmetric matrix होगी। आपके पास गिवन में मिलेगा जैसे यहाँ पर बोल रखा है, इसके अंदर बोल रखा था कि ए और बी symmetric matrix है, ठीक है, और इसके अंदर बोल रखा है कि ए सिमेट्रिक भी है और ए skew symmetric भी है। जब हमें सिमेट्रिक लेके चलेंगे तो ये सिमेट्रिक आएगी, अगर ए को मैं skew symmetric लेके चलूंगा तो ये हमारे पास skew symmetric matrix आएगी, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन जो है सिमेट्रिक और skew symmetric matrix के ऊपर काफी सारे हैं, ठीक है। तो ये तो था केवल सिमेट्रिक और skew symmetric के ऊपर। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको Hermitian मैट्रिक्स के ऊपर बताऊंगा कि Hermitian मैट्रिक्स होती क्या है, कि ए का थीटा जो हम लेके चलते हैं, ये पावर के अंदर थीटा होता है, तो ये क्या होता है, इसको हम Hermitian मैट्रिक्स बोलते हैं। Hermitian मैट्रिक्स होती क्या है, ए का बार का ट्रांसपोज हम इसको लिखते हैं, ठीक है। तो Hermitian मैट्रिक्स के ऊपर क्वेश्चन करेंगे, उसका भी बेसिक केवल इसी की तरह है जैसे हमने इसका किया है, बस इसके अंदर क्या होगा, Hermitian मैट्रिक्स के अंदर ए प्लस आइटा बी की फॉर्म के अंदर क्वेश्चन आएंगे, यानी कि जो मैट्रिक्स होगी वो आइटा के अंदर मिलेगी आपको, आइटा के अंदर उसको मिलेगी तो हम उसको पहले उसका बार करेंगे। बार का मतलब क्या है कि कंजुगेट करेंगे। कंजुगेट क्या होता है, केवल हमें साइन करना होता है, यानी कि मान लीजिए कि जेड आपके पास दे रखा है ए प्लस आइटा बी और हमें इसका कंजुगेट निकालना है, ए का बार जेड का बार निकालना है, तो बार निकालने के लिए हम क्या करते हैं, ए माइनस आइटा बी, यानी कि आइटा वाली जो स्टेटमेंट है उसका साइन चेंज कर देते हैं, बस यही चेंज होगा, ट्रांसपोज आपको पता ही है, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम Hermitian मैट्रिक्स के बारे में पढ़ेंगे। सिमेट्रिक और skew symmetric matrix का जो बेसिक था वो यही था, और इसी के ऊपर जितने भी क्वेश्चन बनेंगे इसी के ऊपर बनेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में Hermitian मैट्रिक्स करेंगे। Thank you.